हेलो दोस्तों, जय हिंद, नमस्कार। Rk Education Point चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे eighth class mathematics chapter number two के बारे में, जो हमारा होगा linear equations in one variable. तो इसमें देखेंगे जितने भी क्वेश्चन बनेंगे एक्सरसाइज 2.1 के सारे सॉल्व करेंगे और इजी सॉल्यूशन देखेंगे इनका। देखो, इस चैप्टर को सॉल्व करने से पहले हम कुछ बेसिक सीखेंगे। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ बेसिक क्या चीज़ है। देखो, कई बच्चों को क्या होता है, प्लस माइनस में दिक्कत होती है, एलसीएम निकालने में दिक्कत होती है, और उनको यही नहीं पता लगता कि माइनस माइनस मिलके क्या होगा, प्लस प्लस मिलके क्या होगा, प्लस माइनस मिलके क्या होगा। तो ये सारी चीज़ें पहले हम डिस्कस करेंगे, फिर अपने क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। तो चलिए देखते हैं। देखो, अगर मैं बात करूँ सबसे पहला कॉन्सेप्ट, देखो अगर पहले कॉन्सेप्ट की बात करूँ, एक मिनट पेन सेलेक्ट करता हूँ मैं, ओके है। देखो जी, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, देखो जैसे मेरे पास क्या है, ये लिया मैंने, जस्ट वेट, ये है। देखो पहला क्वेश्चन, मान लो पहला मैंने कॉन्सेप्ट लिया x minus four is equal to ten. अब देखो कई बच्चों को यही नहीं पता लगता कि ये माइनस फोर इधर जाएगा तो क्या होगा। देखो मैं बता देता हूँ, ये हमारा साइड होता है लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है ना, ये हमारी होती है राइट हैंड साइड, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है ना। इसको बोलते हैं बायां, इसको बोलते हैं दायां पक्ष। अब देखो अगर लेफ्ट हैंड साइड पे देखो माइनस का साइन है तो ये राइट हैंड साइड पे जाके क्या हो जाएगा, पॉजिटिव का साइन। सेम अगर यहाँ पे पॉजिटिव साइन होता तो राइट हैंड साइड पे क्या होता, निगेटिव साइन। सेम अगर राइट हैंड साइड पे माइनस साइन होता, लेफ्ट हैंड साइड की तरफ मूव करेगा तो पॉजिटिव साइन। अगर लेफ्ट हैंड साइड पे हमारा क्या है, निगेटिव साइन है, तो आ, आ, left hand, right hand side पे निगेटिव साइन है तो लेफ्ट हैंड साइड पे क्या आके हो जाएगा, पॉजिटिव साइन। अब देखिए जैसे इसको सोल्व करना है, यहाँ पे हमें निकालना क्या है, एक्स की वैल्यू। तो एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स को ऐसे ही रखेंगे, ठीक है ना। उसके बाद देखो क्या करेंगे, इज इक्वल टू का साइन लगाएँगे। अब इधर टेन था, ये माइनस का फोर राइट हैंड साइड पे मूव करेगा तो कितना हो जाएगा, प्लस का फोर। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, फोर्टीन, ठीक है ना। ये बात समझ में आई आपको। अब एक सेम क्वेश्चन इसको मैं एक तरीके से और बताता हूँ आपको। एक्स माइनस फोर है मान लो मेरे पास, यही था, ये लिख लिया। अब देखो हमें क्या निकालना है, यहाँ पे x की वैल्यू निकालना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, माइनस चार, ए, फोर को जीरो करना पड़ेगा। तो फोर जीरो कब होगा, जब हम प्लस का फोर ऐड कर देंगे इसके अंदर। तो देखो x माइनस माइनस का फोर था, प्लस का फोर करेंगे, अगर यहाँ पे प्लस फोर किया है तो राइट हैंड साइड पे जो नंबर है उसके साथ भी प्लस फोर करना पड़ेगा, ठीक है ना, उसके साथ भी प्लस फोर करना पड़ेगा। तो देखो माइनस का फोर प्लस का फोर ये कट के जीरो बन गया, तो एक्स बच गया मेरे पास, और यहाँ पे टेन और फोर कितना हो गया, फोर्टीन हो गया। आई होप आपको ये चीज़ें समझ आई होगी। जैसे देखो मैं एक और लेता हूँ, एक और लेके समझाता हूँ। टू एक्स प्लस में थ्री इज इक्वल टू सेवन, ये है। देखो ये सारा हमारा क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है, ये लेफ्ट हैंड साइड है, ये मेरा क्या है, राइट हैंड साइड है। इस चीज़ को दिमाग में नोटिस करके चलो, नोट करके चलो इस चीज़ को, कंफ्यूजन नहीं होगी कभी भी। अब मान लो यहाँ पे टू एक्स मतलब एक्स तो निकालना है, एक्स के साथ लेकिन मल्टीप्लाई हो रहा है टू, तो मतलब मुझे क्या निकालना है, टू एक्स, ठीक है ना। हमें क्या निकालना है यहाँ पे, टू एक्स। तो देखो टू एक्स मतलब टू एक्स लिख लेंगे इज इक्वल टू के, प्लस का तीन है, राइट हैंड साइड पे मूव करेगा, किसका हो जाएगा, माइनस का तीन, तो सेवन माइनस का थ्री और टू एक्स बराबर में क्या आ जाएगा, सेवन में से थ्री गया फोर। अब देखो एक चीज़ यहाँ पे और मैं समझाता हूँ, इस चीज़ को समझो आप, ये क्या है मेरे पास, टू एक्स है, टू एक्स है, टू एक्स का मतलब क्या है, ये टू मल्टीप्लाई एक्स है, कुछ ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो देखो अगर जो भी मल्टीप्लाई होता है एक्स के साथ, कोई भी टर्म मल्टीप्लाई हो, जैसे यहाँ पे टू मल्टीप्लाई हो, तो मल्टीप्लाई में जो साइन हो, मल्टीप्लाई में जो डिजिट होगा वो यहाँ पे डिवाइड में शिफ्ट हो जाता है। देखो टू मल्टीप्लाई एक्स है और हमें चाहिए एक्स की वैल्यू, तो एक्स को ऐसे लिखूंगा और टू इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा था तो ये क्या आ जाएगा, डिवाइड में, ठीक है ना। तो टू से फोर को डिवाइड करेंगे तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आ जाएगी टू। आई होप आपको ये चीज़ें समझ आ रही होगी। अब देखो एक चीज़ मैं और लेता हूँ, देखो अब इसी को देखो, इसी क्वेश्चन को मैं थर्ड वाले क्वेश्चन को कैसे दिखाता हूँ आपको करके, सेम जीरो बनाने वाले कॉन्सेप्ट से। टू एक्स प्लस में थ्री था इज इक्वल टू सेवन है। अब मैंने क्या कहा था, यहाँ जीरो बनाना है और क्योंकि हमें चाहिए टू एक्स की वैल्यू, ठीक है ना, एक्स की वैल्यू चाहिए, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे माइनस तीन ऐड करूँ, माइनस तीन करूँगा, तभी तो थ्री माइनस थ्री होके जीरो बनेगा ना। जब यहाँ पे माइनस तीन करा तो राइट हैंड साइड पे जो नंबर है यहाँ भी माइनस तीन करना पड़ेगा, माइनस थ्री करना पड़ेगा। तो देखो टू एक्स प्लस में थ्री था तो इसको जीरो बनाने के लिए माइनस थ्री करना पड़ेगा। जब इधर माइनस थ्री करा तो इधर भी क्या करना पड़ेगा, माइनस थ्री। देखो टू एक्स ये माइनस थ्री, ये प्लस का, ये प्लस का थ्री, ये माइनस का थ्री कैंसिल होकर जीरो बन जाएगा, यहाँ बच गया टू एक्स। टू एक्स को ऐसे लिख लेंगे, सेवन में से थ्री गया कितना आ जाएगा मेरे पास फोर, ठीक है जी। उसके बाद देखो सेम ये टू और एक्स मतलब टू मल्टीप्लाई एक्स है। जब मल्टीप्लाई में कोई संख्या होती है, अगर हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स को ऐसे लिखते हैं, टू हमारा कहाँ शिफ्ट हो जाता है, डिवीजन में, तो फोर डिवाइड टू, तो टू से फोर को डिवाइड करेंगे टू आ जाएगा, मतलब कि x की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास टू। आई होप आपको ये चीज़ें समझ आ रही होगी। अब एक चीज़ मैं आपको समझाता हूँ, कई बच्चों को ना एलसीएम लेने में दिक्कत होती है, एलसीएम की कंडीशन को दूर करता हूँ मैं। देखो जैसे मान लो मैंने एक नंबर लिया एलसीएम वाला, ये मेरा होगा चौथा पॉइंट, फोर्थ पॉइंट इसको मैं देता हूँ। मान लो मैंने दिया थ्री बाय टू प्लस में फोर बाय थ्री, ऐसा नंबर ले लिया। अब इसका देखो एलसीएम निकाल, इसको फ्रैक्शन को सोल्व करना है, तो इस फ्रैक्शन को कैसे सोल्व करते हैं, पहले जो नीचे नंबर है, नीचे कौन से नंबर है, टू है और क्या है थ्री, इनका हम क्या निकालेंगे एलसीएम। अगर आपको डायरेक्ट नहीं आता तो आप ऐसे निकालिए, ठीक है। तो इसको पहले छोटी संख्या से भाग देते हैं, जो छोटा प्राइम नंबर होता है टू, टू वन जा टू, थ्री नहीं कटेगा तो ऐसे ही लिख लेंगे। अब थ्री से डिवाइड करेंगे, वन आ जाएगा, यहाँ पे वन आ गया। तो एलसीएम की मैं बात करूँ कितना आ गया मेरे पास एलसीएम, एलसीएम आ गया टू मल्टीप्लाई में थ्री is equal to six, मतलब टू और थ्री का एलसीएम कितना आ गया सिक्स। अब देखो क्या लिखेंगे, लाइन यहाँ मारेंगे, नीचे क्या लिख देंगे सिक्स। अब यहाँ पे देखो टू था, तो देखो इसको कैसे करना है, सिक्स हमारा एलसीएम आया था, इस टू से हमें क्या करना है, इसको डिवाइड करना है। टू को सिक्स से डिवाइड करेंगे थ्री आ गया। इस थ्री को किससे मल्टीप्लाई करना है, ये इस वाले नंबर से, मतलब कि थ्री मल्टीप्लाई थ्री सेम। अब यहाँ पे थ्री है तो सिक्स को किससे डिवाइड करना पड़ेगा, थ्री से। थ्री से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा टू। तो मतलब इसको क्या करना, क्या करना पड़ेगा, जो न्यूमिनेटर नंबर है ऊपर फोर को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। फोर को टू से मल्टीप्लाई कर दिया, थ्री थ्री जा कितना होता है नाइन, और उसके बाद फोर टू जा कितना होता है एट, अपॉन में क्या आ जाएगा सिक्स, नाइन और एट कितना हो गया सेवनटीन, तो सेवनटीन अपॉन में सिक्स, इसका आंसर आ गया इस फ्रैक्शन को सोल्व करके। आई होप आपको ये चीज़ें समझ आ रही होगी। अब देखो मैं एक चीज़ पांचवा कॉन्सेप्ट समझाता हूँ। अगर मेरे पास माइनस टू है और माइनस थ्री है तो रिजल्ट में ये एडिशन होता है, माइनस टू माइनस थ्री ये होके ऐड ही होंगे, लेकिन हमें साइन किसका मिलेगा, माइनस का ही, माइनस फाइव आ जाएगा आंसर। यहाँ पे कोई नंबर हो सकता है माइनस फाइव माइनस थ्री जो मर्जी हो, लेकिन दोनों साइन अगर माइनस है तो हमारा एडिशन ही होगा, साइन आएगा माइनस का। अब देखो एक और मैं नंबर लेता हूँ, जैसे कि माइनस टू प्लस का थ्री। अब ये कई बच्चों को नहीं पता लगता, आप ना इसको ऐसे ना देखो, इसको ऐसे देखो, क्योंकि देखो माइनस का टू प्लस का थ्री हमेशा किस नंबर से माइनस करना है, बड़े वाले नंबर से, तो थ्री और उसके बाद माइनस का क्या आ जाएगा टू, थ्री माइनस का टू, तो हम लिखेंगे थ्री माइनस का टू, आंसर कितना आ गया वन। मतलब अगर छोटी संख्या के सामने माइनस लगाओ, बीच में प्लस का साइन हो और इधर बड़ी संख्या हो, तो हमें रिजल्ट में क्या मिलता है पॉजिटिव साइन, और उसको क्या करते हैं माइनस कर देते हैं। अब एक चीज़ और देखो आप, मान लो मैंने लिया माइनस का थ्री और प्लस का टू, अब क्या आएगा देखो, अब क्या आएगा देखो ध्यान से देखना, हमेशा बड़े नंबर में से माइनस करना है, यहाँ पे बड़ा नंबर कौन सा है टू, तो हम टू में से माइनस करेंगे किसको, माइनस का थ्री। देखो टू में से माइनस थ्री को माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा वन, लेकिन किसका आएगा माइनस का वन। इस चीज़ का ध्यान रखना, क्योंकि देखो माइनस का क्या आएगा, माइनस का वन आएगा, ठीक है ना, माइनस का वन आ जाएगा हमारे पास, माइनस का वन आ गया, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। अगर ये देखो यहाँ पे ये बड़ी संख्या होगी अगर देखा जाए माइनस हटा के, और ये छोटी संख्या, लेकिन टू में से थ्री को माइनस कर रहे हैं और बीच में माइनस का साइन है तो रिजल्ट हमें माइनस का मिलता है। और ये तो आपको पता ही है, टू में थ्री जोड़ेंगे तो कितना आएगा फाइव आएगा। तो आई होप ये छोटा सा कॉन्सेप्ट आपको समझ आया होगा। अब हम चलते हैं अपने मेन एक्सरसाइज पे, जो हमारे पास एक्सरसाइज है हम उसकी बात करेंगे। देखना अगला एक्सरसाइज हमारा, देखो ये हमारा है mathematics chapter number two eighth class का linear equations in one variable exercise 2.1 के क्वेश्चन देखते हैं। अगर आपको पीछे समझ आ गया तो ये आपके लिए बहुत ईजी लगेगा। देखिए हमारे पास पहला क्वेश्चन क्या है, ये देखो मैं यहाँ करके दिखाऊंगा।
ये है, ये हमारे पास x minus two is equal to seven. देखो मैंने क्या कहा था, दो तरीका बताया था, मैं एक तरीका ये बताता हूँ। देखो जो पहला वाला था x माइनस टू, अब यहाँ पे हमें जीरो बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, प्लस का टू ऐड करना पड़ेगा। अगर प्लस का टू यहाँ ऐड करा है तो यहाँ भी क्या करना पड़ेगा, प्लस का टू। तो देखो ये और ये कट के जीरो हो गया, तो x बराबर में कितना आ गया, नाइन। पर मैं इस मेथड को नहीं प्रेफर करूँगा, मैं करूँगा इस वाले मेथड को, ध्यान से देखना। X minus two is equal to seven, left hand पे देखो माइनस का टू है और मैं x की वैल्यू चाहिए तो x को ऐसे ही लिखूंगा, माइनस का टू राइट हैंड से साइड पे जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस का टू, तो x की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, नाइन। देखो ये छोटा मेथड है, ठीक है ना, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। तो मैं इस मेथड को लेके चलूँगा, आप उस मेथड से भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखो क्या है, y प्लस का थ्री है तो मैं y लिखूंगा प्लस का थ्री इज इक्वल टू टेन। अब देखो हमें y की वैल्यू निकालनी है तो y को लेफ्ट हैंड साइड पे रखूंगा, जाएगा कौन, राइट हैंड साइड पे थ्री, प्लस का थ्री है तो उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन। आई होप आपको समझ आ रहा होगा। अब देखो अगला क्वेश्चन हमारे पास थर्ड, यह है six is equal to Z plus two. आप इसको इस नज़रिए से देखो, देखो z plus two is equal to six, क्योंकि नंबर पॉजिटिव है मैं आगे पीछे कर सकता हूँ, लेफ्ट हैंड और राइट हैंड साइड। अब यहाँ पे हमें z निकालना है, z को ऐसे ही रखूँगा। अब यहाँ पे मेरे पास क्या है, सिक्स, सिक्स है ना, तो ये प्लस का टू है तो उधर जा उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस का टू। देखो राइट हैंड साइड पे प्लस का टू है, इधर जाके ये प्लस का टू क्या हो जाएगा, माइनस का टू, तो z की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, फोर। अब देखो एक हमारे पास क्वेश्चन है फोर्थ नंबर क्वेश्चन, इसको मैं थोड़ा साइड करता हूँ। देखो यहाँ पे है, देखो fourth number, solve the following three by seven plus x seventeen upon seven. देखो इसको सोल्व करने के लिए क्या करेंगे, पहले मैं लिख लेता हूँ थ्री बाई सेवन है प्लस का एक्स है is equal to seventeen upon में सेवन, ये है ना। अब हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, इसकी वैल्यू निकालनी है, तो मैं क्या करूँगा अगले लाइन पे एक्स को मैं ऐसे ही रखूँगा। अब देखो क्या होगा, सेवनटीन था ना राइट हैंड साइड पे, तो राइट हैंड साइड पे सेवनटीन अपॉन में सेवन ही रहेगा। अब ये देखो प्लस का थ्री बाई सेवन है, तो इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री बाई सेवन, सेवनटीन में से थ्री गया फोर्टीन आ जाएगा, तो एक्स बराबर कितना आ गया फोर्टीन अपॉन में सेवन, मतलब कि कितना आ गया एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई टू, सेवन टू जा फोर्टीन, तो एक्स बराबर में कितना आ गया टू। आई होप आपको ये, ये फोर क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। देखना अगला क्वेश्चन है हमारे पास, इसको मैं थोड़ा नीचे ले लेता हूँ। देखो अगला क्वेश्चन हमारे पास, देखो यह है क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है ना, क्वेश्चन नंबर फाइव है, देखना इसको ध्यान से।
देखो क्वेश्चन नंबर फाइव है। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें सेम देखो solve the following six x equal to twelve. देखो बहुत ईजी है, मैं यहाँ सोल्व कर देता हूँ आपके लिए। Six x equal to twelve. अब इस चीज़ को समझना, आप इसको ये ऐसे देखो, ये सिक्स मल्टीप्लाई में एक्स है इक्वल टू ट्वेल्व है। अब हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो एक्स को ऐसे ही रखूंगा। अब मैंने क्या बताया था, जो मल्टीप्लाई में जो नंबर होता है वो डिवाइड में चला जाता है। तो ट्वेल्व अपॉन में क्या आ गया, सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, टू। आई होप आपको ये समझ आया होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास देखो, टी बाय फाइव अपॉन में टेन। देखो ये क्या है, टी अपॉन में फाइव इक्वल टू टेन। अब देखो इसके नीचे कुछ नहीं है ना, टेन के नीचे, तो टेन के नीचे वन मान लेता हूँ। क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, इस वन को टी से और फाइव को इससे। देखो अगर मैं टी से वन को करूँगा तो क्या आ जाएगा, टी मल्टीप्लाई में one is equal to ten multiply में फाइव, ये चीज़ बन गया। अब टी, टी को अगर वन से करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, टी ही मिले मिल जाएगा। और टेन को फाइव से करेंगे कितना आ जाएगा, फिफ्टी। तो हमारा टी की वैल्यू कितनी आ गई, फिफ्टी। अगला हमारे पास क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, इसको देखो आप, टू एक्स अपॉन में थ्री is equal to eighteen. अब देखो एटीन के नीचे कुछ नहीं है तो मैं एक मान लेता हूँ, क्रॉस मल्टीप्लाई इसको यहाँ से, इसको यहाँ से, तो कितना आ जाएगा ये, टू एक्स मल्टीप्लाई में वन, एक मिनट दोबारा लिख देता हूँ इसको मैं। देखो इसको यहाँ से करना है मल्टीप्लाई और इसको यहाँ से करना है। देखो टू एक्स मल्टीप्लाई में वन इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई में एटीन। तो देखो टू एक्स को वन से करेंगे टू एक्स ही आएगा, एटीन थ्री जा कितना होता है फिफ्टी फोर। अब देखो सेम इसको आगे देखना, इसको ऐसे देखो आप, टू मल्टीप्लाई में एक्स है और फिफ्टी फोर है, एक्स की वैल्यू निकालना तो एक्स को ऐसे लिखेंगे फिफ्टी फोर बाय टू आ जाएगा। तो टू को जब डिवाइड करेंगे फिफ्टी फोर को तो टू टू जा फोर और टू सेवन जा फोर्टीन, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास ट्वेंटी सेवन। आई होप आपको ये समझ आया होगा। अब चलते हैं देखो अगले क्वेश्चन पे, अपने क्वेश्चन नंबर एट है। क्वेश्चन नंबर एट को समझ, समझते हैं थोड़ी देर के लिए, इसको मैं यहाँ कर देता हूँ साइड में। देखो क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास, one point six is equal to y upon में वन पॉइंट फाइव। अब देखो इसके नीचे कुछ नहीं है, सेम वन, इसकी मल्टीप्लीकेशन यहाँ से करेंगे, इसकी क्रॉस मल्टीप्लीकेशन यहाँ से करेंगे। मतलब कि अगर मैं देखूँ तो मेरे पास क्या आ गया, y मतलब वन इंटू वाई वाई आ जाएगा, तो वन पॉइंट सिक्स मल्टीप्लाई में वन पॉइंट फाइव, ठीक है ना। अब देखो क्या आएगा, जब आप सिक्सटीन को फाइव से करेंगे, यहाँ पे देखना, जब आप सिक्सटीन को किससे करेंगे, फाइव से, तो आपको क्या मिल जाएगा, टू फोर्टी, टू फोर्टी। मैं पॉइंट देखो एक मिनट आपको मैं दिखा देता हूँ, पॉइंट हटा के, नहीं आप कंफ्यूज हो जाओगे। इसका पॉइंट हटाऊंगा यहाँ टेन आएगा, इसका पॉइंट हटाऊंगा यहाँ आ जाएगा टेन, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, टू फोर ज़ीरो, जब आप सिक्सटीन को फिफ्टीन से करेंगे टू फोर ज़ीरो आएगा, और टेन को टेन है तो यहाँ पे क्या है हंड्रेड। देखो अब हंड्रेड आए तो ऊपर दो पॉइंट बाद दो अंक छोड़ के क्या आ जाएगा पॉइंट, तो वाई इक्वल टू कितना आ गया two point four zero. I hope आपको ये एट्थ को एट नंबर क्वेश्चन समझ आया होगा। आ, तो हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है हमारे पास। क्वेश्चन नंबर है नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन है, देखिए इसको मैं थोड़ा साइड कर देता हूँ ताकि आपको, हाँ अब ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारे पास, solve the following seven x minus nine is equal to sixteen. तो देखो ये क्या करेंगे, देखना इसको ध्यान से, तो सेवन एक्स माइनस का नाइन है इज इक्वल टू सिक्सटीन है, सेम वही कंडीशन। देखो एक्स निकालना है, सेवन एक्स को यहीं रखेंगे, माइनस का नाइन है तो उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस का नाइन, तो ये कितना आ गया seven x equal to twenty five, ठीक है ना, आपको समझ में आ रहा ना। तो एक्स की वैल्यू निकालनी है तो देखो क्या हो जाएगा, एक्स की वैल्यू निकालनी है तो देखना देखना एक मिनट मैं इसको क्या करता हूँ थोड़ा इधर लिखता हूँ ना, नहीं इधर आएगा नहीं। देखो दोबारा समझना इस क्वेश्चन को, जगह कम पड़ जाएगी। देखो ये था नाइन नंबर ना क्वेश्चन, देखो जी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन था, तो ये क्या था हमारे पास, देखो ध्यान से, सेवन एक्स माइनस का नाइन इज इक्वल टू सिक्सटीन, ठीक है ना। तो सेवन एक्स, अब ये माइनस का नाइन था उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस का नाइन, ठीक है। तो सेवन एक्स बराबर में कितना आ गया ट्वेंटी फाइव। ये आप अपनी नोटबुक में तो नीचे लिखना डाउन करके, मैं इधर लिख रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो सेवन एक्स मतलब एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन मल्टीप्लाई में एक्स है तो मल्टीप्लाई में होता है तो ये डिवाइड में चला जाता है, तो ट्वेंटी फाइव अपॉन में सेवन। ये समझ में आया आपको एक्स की वैल्यू कितनी आ गई ट्वेंटी फाइव अपॉन में सेवन। अब क्वेश्चन नंबर टेन है हमारे पास, देखना ध्यान से, यहाँ करना है fourteen y, fourteen y minus का एट इज इक्वल टू थर्टीन। देखो अब फोर, अब देखना फोर वाई की वैल्यू निकालनी है तो फोर्टीन वाई ऐसे ही रहेगा, माइनस का एट किधर आ जाएगा राइट हैंड साइड पे, तो ये प्लस का एट बन जाएगा। तो थर्टीन और एट, थर्टीन में जब एट जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, थर्टीन में सेवन जोड़ दो ट्वेंटी आ गया, और एक और तो ट्वेंटी वन, तो फोर्टीन वाई इक्वल टू कितना आ गया ट्वेंटी वन, तो वाई कितना आ गया हमारे पास ट्वेंटी वन अपॉन में फोर्टीन, ठीक है ना। तो आपका कितना आ गया ट्वेंटी वन अपॉन में फोर्टीन। देखो एक कट जाएगा, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और ये कितना आ गया टू, टू सेवन जा कितना होता है हमारा फोर्टीन, तो y की वैल्यू कितनी आ गई थ्री अपॉन में टू, ठीक है जी। अब अगला क्वेश्चन है question number eleven, seventeen plus में Six p equal to nine, ठीक है ना। अब देखो हमें p की वैल्यू निकालनी है, इस चीज़ को आप नोटिस करो, हमें निकालना क्या है p की। तो हम क्या करेंगे, सिक्स पी को ऐसे ही रखेंगे, नाइन का क्या हो जाएगा, देखो नाइन है राइट हैंड साइड पे तो यही रहेगा, ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड पे था तो इधर जाके क्या हो जाएगा माइनस का सेवनटीन, माइनस का क्या हो गया हमारे पास सेवनटीन। तो six p is equal to कितना आ गया हमारे पास, नाइन में से सेवनटीन जाएगा तो माइनस का एट आ जाएगा, माइनस का एट मतलब पी की वैल्यू कितनी आ गई हमारी माइनस का एट अपॉन में सिक्स, तो ये हो जाएगा फोर टू जा एट होता है, थ्री टू जा सिक्स, तो पी की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास माइनस का फोर अपॉन में थ्री। आपको समझ में आया क्वेश्चन। अब चलते हैं देखो अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन हमारे पास देखना ध्यान से, question number twelve. Question number twelve को सोल्व करना है। ये देखो मैं थोड़ा यहाँ से बता देता हूँ, यहाँ से बताऊंगा आपको मैं। एक्स अपॉन में थ्री है प्लस का वन है इजक्वल टू सेवन अपॉन में फिफ्टीन है। अब देखो हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, एक काम करो इसके नीचे कुछ नहीं है तो मैं क्या लगा लेता हूँ वन, इसको आप यहाँ से मल्टीप्लाई करो और इसको यहाँ से मल्टीप्लाई करो थ्री को वन से। अब देखो इसको करूँगा मैं क्या आ जाएगा एक्स मल्टीप्लाई में वन प्लस में क्या आ जाएगा थ्री मल्टीप्लाई में वन अपॉन में क्या आ जाएगा थ्री, इसको इन दोनों को भी करना है। और यहाँ लास्ट में कितना बच गया सेवनटीन अपॉन में फिफ्टीन। ये एक्स को करूँगा वन से तो मेरे पास क्या आएगा एक्स ही, एक्स प्लस में थ्री आ गया अपॉन में थ्री आ गया सेवन अपॉन में फिफ्टीन, ठीक है ना। अब क्या करना आपने देखो, अब आपको क्या करना है, देखो मैं इसको अगर देखो यहाँ ये आ गया हमारे पास, देखो इस चीज़ को देखो x प्लस में थ्री, अब इसको आपने क्या करवाना है यहाँ मल्टीप्लाई करना है और इसको इधर मल्टीप्लाई करना है। अब मैं देखो यहाँ डायरेक्ट लिखूंगा, डायरेक्ट लिखता हूँ यहाँ पे, ये कितना आ जाएगा मेरे पास फिफ्टीन को x से करेंगे तो फिफ्टीन एक्स आ गया और थ्री से करेंगे तो कितना आ जाएगा फोर्टी फाइव, ठीक है ना। और इसको करेंगे सेवन को थ्री से तो कितना आ गया ट्वेंटी वन, ठीक है ना, ट्वेंटी वन आ गया मेरे पास। अब फिफ्टीन एक्स, अब देखो फिफ्टीन एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, प्लस का फोर्टी फाइव है लेफ्ट हैंड साइड पे, तो उधर जाके माइनस का हो जाएगा ट्वेंटी वन माइनस का फोर्टी फाइव। अब एक मिनट इसको मैं थोड़ा इधर कर देता हूँ, देखो ठीक है ना। तो fifteen x equal to twenty one minus का फोर्टी फाइव, तो आप इसको जब माइनस करेंगे देखो अगर आप इसको माइनस करेंगे देखना कितना बचेगा, ट्वेंटी वन में से फोर्टी फाइव को आप माइनस करो तो देखो फिफ्टीन एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, ये ट्वेंटी वन नाइन हो गया आपका थर्टी और थर्टी और टेन हो गया आ, आपका नाइनटीन, नाइनटीन हो गया, नाइनटीन में फाइव और जोड़ दो, नाइनटीन में फाइव जोड़ोगे आपका कितना हो गया फोर्टीन, मतलब ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर आ गया ना, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर आ गया आपका माइनस का, लेकिन किसका आएगा माइनस का, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो x की वैल्यू कितनी आ गई हमारी माइनस की ट्वेंटी फोर अपॉन में फिफ्टीन, कट कर दो, एट थ्री जा कितना होता है ट्वेंटी फोर और फाइव थ्री जा कितना होता है हमारा फिफ्टीन। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का एट अपॉन में माइनस का एट अपॉन में फाइव। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, एक्स बराबर में माइनस का एट अपॉन में फाइव। आई होप आपको ये समझ आया होगा। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। एक चीज देखो, अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं हम। अगला क्वेश्चन हमारे पास ये देखो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये देखो हमारे पास क्या है, एक्सरसाइज 1.2 आ गई अब, ठीक है ना, एक्सरसाइज 1.2 आ गई। अब इसको हम करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। तो अगर आई होप अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप इसको कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thanks for watching my videos.